खबर मद्रप्रदेश के बिर्सिंगपूर पाली शेत्र से है जहां फिर रेत का वैद उत्खनन का काला कारोबार जोरो पर शाषन प्रशाषन को खुला चैलेंज दे रहा है यहां आपको बता दें कि लगातार रेत कारोबारी ट्रैक्टर में रेत भर कर जैधार से सूखा की ओर परिवन कर रहे हैं लेकिन उसी दोरान एक ट्रैक्टर को राजस्व विभाग और वन विभाग की सन्युक्ति टीम के नेतरत्व में तैसिलदार दिलीप सोनी ने जप्त कर पाली थाने के सुपोर्ट कर दिया जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि ये ट्रैक्टर आम आदनी पार्टी पार्षत का बताये जा रहा है अचार सहिता लागू होते ही राजस्व अमले ने रेत माफियाओं के विरोध धर पकड़ की कारवाई तेस कर दी है आपको बता दें कि पाली तैसील के अंतरगत विभिन जगाओं पर रेत माफियाओं का मकरजाल फैला हुआ है इन दिनों उमर्य जिले में रेत ठेका महिनों से बंध है बंडारेन की रॉयल्टी भी बंध है फिर भी शेतर में रेत का काला कारोबार दिन दुगनी राच चौगनी तरक्की कर रहा है रेत चोरी का मामला लंबे अर्शे से समाचार पत्रों की सुर्खिया बना रहता है जिसके फलसरूप बीते दिन राजस्व अमले ने रेत से भरी तीन ट्रैक्टर ट्रॉलियों को पकड़ने में महारत हासल की फिर भी रेत माफियाओं को कोई डर नहीं दिख रहा और पूरे होसले के साथ रेत का अवैध धन्दा फल फुल रहा है बिर्सिंगपूर पाली से आज शीश कुमार दूबे की रिपोर्ट सुबह मुझे जानकारी मिले थे कि कुछ रेत के अवैध खनन होने वाले थे उसके संबन्द में मैं क्या है कि अभी यहाँ से बर्वस्पूर की और गया था वहाँ पे ट्रेक्टर जो है ड्राइवर के द्वारा बताया गया कि यह ड्राइवर के मालिक है न संध्या रानी पांडे है और ट्रेक्टर का जो नंबर था वो MP54ZA-1996 था और इसका उत्खनन जो है जोहिला नदी से किया जा रहा था और जिसमें यह बताया गया कि इला नदी से लेकर भी यह साइट शूपा कियो सप्लाई करते हैं कि अभी ड्राइवर ने बताया कि कोई इनके मालिक संध्यार अरानी पांडे हैं उन्हीं की बताई गई है कि अभी इस पर क्या है कि प्राइवर ने बन्वा करके और इसे थाना पाली अंतले सुपूर्द किया गया है ट्रेक्टर को और इस डियम सार को प्रस्तावित कर दी गई है जो कि एना उनके माद्वन से प्रसावित हो लाए